तो शीव पुराण के अनुसार जो सकल रूप है, साकार रूप है, जो अव्यवी है, कलाउ सहित है, जिनके दो हाथ हैं, दो से अधिक मुझाए हैं, चरण हैं, मस्तक है, नेत्र है, चटा है, महेश्वर रूप है और जो लिंग है वह शीवस्वर रूप है उस शिव के पांच कृत्य है यहना पांच कारिय स्रुष्टी प्लो कारिय स्थिती बिजू कारिय सम्हार त्रिजू कारिय तिरो भाव चोथू कारिय और अनुग्रह अपांच मौकारिय उस निर्गुण निराकार प्रत्यक चैतन्या भिन ब्रह्म जो शिव नाम से अभीत है जो शिव नाम से जाना जाता है वही स्रिष्टी का कारण है इसलिए तो स्रिष्टी के बनाने वाले ये जो उद्भव करते हैं उसको उसकारी को कहते हैं स्रिष्टी और फिर उस स्रिष् और एक समय आता है कि उसका विनाश कर देते हैं महादेव प्रलयंकर सम्हार करता जे स्वरूप छे शिव जी नो एनू नाम रुद्र और तिरोभाव रूपी कार्य करने वाला शिव जी का जो स्वरूप है वो महेश्व लेकिन अनुग्रह करने वाला जो स्वरूप है वो शिव है तो शिव जी की कृपा से ब्रह्मा स्रिष्टी रूप कारिय करते हैं शिव जी की कृपा से ही विश्णु स्थिती रूप कारिय करते हैं शिव जी की ही विभुती रूप रुद्र सम्हार रूप कारिय करते हैं शिव जी के ही विभुती रूप महेश्वर तिरोभाव वाला कारिय करते हैं और अनुग्रहतों केवल और केवल शिव ही करते हैं और इसलिए शिव मुक्षद आता है